गाइस, आज मैं आप सबके लिए एकदम झटपट से बन जाने वाला, बिना किसी हनी के, एकदम हेल्दी भी और डिलीशियस भी PEANUT BUTTER की रेसिपी लेकर आ गई हूँ। और हाँ, ये बिल्कुल हनी फ्री है, इसमें हनी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और फिर भी ये हेल्दी है। तो मैंने ये फ़िलहाल अभी वन के जी पीनट्स लिए हैं, इन्हें मैंने छील कर अच्छे से रोस्ट कर लिया था। अब मैं इसको पल्स मोड पे चलाकर ग्राइंड कर लूँगी। अब पल्स मोड पे चलाना क्या होता है? पल्स मोड पे चलाना मतलब कि एक सेकंड के लिए चलाना, फिर एक सेकंड के लिए ब्रेक देना, फिर एक सेकंड के लिए चलाना। ऐसे चलाकर मैं इसको पाउडर फॉर्म में ले आऊँगी। अब मिक्सी को पल्स पे चलाकर मैंने ये पीनट्स का एकदम पाउडर बना लिया है। और हाँ, ये बनाते वक्त आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपकी मिक्सी एकदम ड्राई होनी चाहिए, इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं होना चाहिए है। अब ये मैंने हाफ कप जितना PEANUT OIL लिया है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसको मैं टू बैचेस में ऐड करूँगी। अब ये मैंने फाइव टेबलस्पून जितना धागा मिश्री का पाउडर लिया है, ये हेल्दी होती है। और हाँ, आपने इस बात का ध्यान रखना है कि ये जो मिश्री आती है ना, जिसके चीनी जैसे मोटे-मोटे दाने होते हैं, वो नहीं लेनी है आपने, धागा मिश्री लेनी है जो समथिंग इतने मोटे-मोटे उसके होते हैं, बने होते हैं। मैं आपको पिक शो कर दूंगी वीडियो में। और ये मैंने फाइव टेबल स्पून जितने लिए, आप ज़्यादा कम भी डाल सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंगली। अब मैं इसको फिर से बंद करके अच्छे से चलाऊंगी। ऐसे करने के थ्री टू फाइव सेकेंड्स के लिए चलाना है और टेन सेकेंड के लिए ब्रेक देना है। मैंने अभी पीनट्स को एक ही बार चलाया था ग्राइंडर में, जिससे ऑयल और मिश्री धागा का पाउडर जो है आपस में मिक्स हो जाए। अब मैं इसमें हाफ टी स्पून जितना सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। ये ऐड करना इसमें ज़रूरी है, पर अगर आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो, पर इससे ना इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। और अब मैं इसको अच्छे से, जब तक इसका स्मूथ टेक्सचर नहीं आ जाता तब तक ब्लेंड कर लूँगी। सो गाइस, अब हमारा PEANUT BUTTER क्रीमी होना शुरू हो गया, आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर। अभी मैं इसको थोड़ी देर तक और ब्लेंड करूँगी जब तक ये और स्मूथ ना हो जाए, जैसे कि आपको थोड़े थोड़े पीसेस दिख रहे होंगे इसमें। और मैंने इसमें बाकी का बचा हुआ ऑयल भी ऐड कर दिया था। और अब मैं इसको अच्छे से स्मूथ होने तक कर लूँगी। इसमें कम से कम ना मुझे पाँच से सात मिनट लग जाएंगे पूरी तरह इसको PEANUT BUTTER बनाने में। टोटल इस रेसिपी का टाइम बता रही हूँ। और हाँ, इसमें ना चलाना है आपने, इसको रेस्ट करवाना बहुत ज़रूरी है, इकट्ठे ही मत चलाते रहना, अदरवाइज़ मिक्सी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है। इसको बीच में ब्रेक भी देना, थोड़ा रेस्ट भी देना। सो गाइस, अब अच्छे से ब्लेंड करने के बाद आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर, हमारा PEANUT BUTTER बन चुका है। अभी ये जो बना है ये हमारा क्रीमी PEANUT BUTTER है, पर मुझे इस बार CRUNCHY PEANUT BUTTER बनाना था।
तो इसलिए मैं इसके अंदर ये एक कप जितनी ये मैंने चॉप्ड पीनट्स लिए। पीनट्स जो मैंने ली थी ना, उसमें से थोड़ी सी बचा ली थी मैंने और उन्हें मैंने चॉप कर लिया है। और अब मैं इसको मिक्स कर दूँगी और हाँ इसमें जो पीनट्स आपने यूज़ करनी है ना, उसको रोस्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अदरवाइज़ ये ख़राब हो जाएगा। और ये जो मैंने बाद में ऐड किया, ये भी ROASTED PEANUTS ही है। मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और अगर आपको CRUNCHY PEANUT BUTTER नहीं पसंद है ना, तो आप ये स्टेप स्किप कर दीजिए। तो जो आपका पहले बना था वो एकदम क्रीमी PEANUT BUTTER था और इसमें मुझे हार्डली फाइव टू सेवन मिनट्स लगे हैं। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और हाँ, जब आप PEANUT BUTTER बनाओ ना, तो बीच बीच में आप ना पीनट्स को ऐसे ऊपर से नीचे तक मिक्स भी करते रहिएगा, जिससे हमारी सारी पीनट्स अच्छे से क्रीमी हो जाए। और हाँ, मैंने इसमें हाफ़ कप जितना ऑयल यूज़ किया है, क्योंकि मुझे ऐसा टेक्सचर चाहिए था थोड़ा सा, क्योंकि ठंडा होने के बाद भी और थिक हो जाएगा। पर अगर आपको थोड़ा थिक पसंद है तो आप वन फोर्थ कप जितना भी इसमें पीनट ऑयल यूज़ कर सकते हैं। सो गाइज़, अब हमारा एकदम healthy delicious CRUNCHY PEANUT BUTTER एकदम बनके तैयार है। और आप इसको अगर विंटर्स में बना रहे हो तो आप इसको बाहर भी स्टोर करके रख सकते हैं छः महीनों के लिए। और अगर आप गर्मियों में बना रहे हो तो आप इसको फ्रिज में स्टोर करके रखिएगा, एक साल भी अच्छे से चल जाएगा बिना ख़राब हुए।